मुक्तार के नाम से बड़े बड़ों कोई पसी ने निकल जाते थे आज वहीं डौन मच्छरों से घबरा गया है जेल में उसको नीद नहीं आ रही है रात में उसको भयानक सपने आ रहे हैं दरसल मुक्तार अनसारी को अबसे पंजाब के रूपर जेल से यूपी के बांदा जेल के बैरक नमबर 16 में सिफ्ट किया गया है तब से उसकी रातों के नीद उड़ी हुई है बीबी आईपी ट्रीटमेंट का आदी हो चुके मुक्तार को इस बार जेल में आमकैदी की तरह से रहना पड़ रहा है जिसकी वज़ा से ना तो उससे दीन में चैन मिल रहा है और ना है रात में अराम मिल रहा है जेल मैनुल के हिसाब से मुक्तार को सोने के लिए एक कंबल एक दरी और दो चादर दी गई है खाने में उस्से रोजाना सुबह सात वजे के करीब एक चाय और नास्त में ब्रेडिया दलिया दिया गया उसके बाद جेल में ही बनी दो पहर में दाल, रूटी, चावलब और उसके बाद रात में भी जेल का ही खाना बना खाना दिया गया लेकिन उसे जेल का खाना पसंद नहीं आरहा है। जेल शुत्रों के मुदावी को वो खाना सही से नहीं खा रहा है, साथ ही वो रात में बैचेन रहता है, करवटे बदलता रहता है, कभी जेल की शुनी दिवारों को निहारता है, तो कभी आचानक उठकर बैठ जाता है, उससे पहले रात जेल के मक्छोडों ने तब परिशान किया कि उसने सुबह उटकर सबसे पहले मॉस्किटो नेट की मांग की जिसके बाद उसे जेल मैन्यूल के हिसाब से मुहाया करा गया शुरक्षा के लिहाद से डिप्टी जेलर और जेल कर्मियों को बॉडी वर्ण कैमरे पहना आए गया है उन्हें हर मैने बदल दिया जाएगा इन पुलिश कर्मियों की डिप्टी जेल मुख्याले ही तैगरेगा फिलाल मुक्तार के सुरक्षा में दो डिप्टी जेलर और बारह जेल कर्मियों को तैनात किया गया है निवज रूम से निवज लाइब की रिपोर झाल